हेलो फ्रेंड्स, सीजी प्लम्बर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक किचन का मैप लेकर के आया हूँ, जिसमें आपको मैं फ्रेश वाटर, रेगुलर वाटर और गर्म पानी का पॉइंट कितने हाइट पर रखना है, कितनी दूरी पर रखना है और पाइपलाइन कहाँ से उठाना है, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूँगा। और दोस्तों, हमें आरओ का, जो कि हम फ्रेश वाटर जो पीते हैं, उसका पॉइंट कैसे बनाना है, उसकी हाइट क्या रखनी है, इसकी कंप्लीट जानकारी दूँगा दोस्तों। ये मैंने एक मैप बनाया है नए तरीके से, जिसको कि मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि किचन का जो एरिया है दोस्तों, आप किसी भी साइज़ का रख सकते हैं, क्योंकि हर एरिया में अलग-अलग साइज़ होता है घर के हिसाब से। यदि बड़ा घर है तो लोग बड़ा किचन रखते हैं, और यदि फ्लैट वगैरह है तो इसमें किचन छोटा हो जाता है। एलआईजी के मकानों में भी किचन काफ़ी छोटा रहता है। तो इसमें मैं सबसे पहले किचन का जो टॉप लेवल जो हम रखने वाले हैं तैंतीस इंच, आपको जो फिनिश फ्लोर है उससे तैंतीस इंच इसका टॉप रखना है। और इस स्लैब की जो दूरी है आपको दोस्तों दो फीट रखना है, चौबीस इंच जिसे हम कहते हैं। और सिंक जो है आपको चौबीस अट्ठारह नौ का रखना है, या तो आप अट्ठारह सोलह बाई सात का भी आप, आप रख सकते हैं। मैंने ये एक ड्राइंग द्वारा किचन का सिंक बनाया हुआ है। और जो नल की हाइट है इस स्लैब से नौ इंच की हाइट पे रहना चाहिए दोस्तों। और जो दो नलों की दूरी है वो छः इंच होनी चाहिए। सबसे शुरू वाले पाइपलाइन में हमने यहाँ से देखिए एंटर किया हुआ है। इसमें इसमें आपको फ्रेश वाटर मिलेगा, ताज़ा पानी जो कि डायरेक्ट मोटर से आएगा। और उसके बाद जो सेंटर वाला नल है, रेगुलर वाटर जिसे बोलते हैं, या वाटर टैंक से जिसे जो पानी आता है, बासी पानी हम बोलते हैं, ये सेंटर में हमारा होना चाहिए। लेफ़्ट साइड में गीजर का होना चाहिए, जो कि मैंने आपको रेड कलर का दर्शाया हुआ है। वाटर टैंक का जो सप्लाई है, बासी पानी जो है, ये देखिए हमने ऊपर से लाइन लाया हुआ है जो कि आठ फीट के लेवल पर है। और वहाँ से हमने एक पॉइंट उतारा यहाँ पे, जो कि ये हमारा एक्वागार्ड का जो फ़िल्टर लगा है, इसमें सबसे पहले ये जाएगा।
इसे हम कैंडल भी कहते हैं क्योंकि सबसे पहले पानी यहाँ से आएगा, इसमें भरेगा जो भी मक्खी, मच्छर, धूल, मट्टी वगैरह जो भी होगा इसमें रुकेगा। उसके बाद ये पानी आउट होकर के हमारा आरओ में आएगा और उसके बाद यहाँ पर जब इसे हम ऑन करेंगे प्लग लगा करके तो उसके बाद फ्रेश पानी हमें यहाँ से मिलेगा। और इसको फ्रेश पानी मिलने में जब स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले कम से कम हमें आठ से दस मिनट का समय लग सकता है, जो कि हम इस तरह से बॉटल या बाल्टी में हम भर सकते हैं। और इसका जो वेस्ट वाटर का पाइपलाइन है, इस तरह से होते हुए यहाँ किचन में जा कर के गिरेगा, जो कि सेंटर में आप देख सकते हैं मैंने एक जाली बनाया हुआ है। ये हो गया हमारा आरओ के लिए पॉइंट, जो कि हमें 24 घंटा ये पानी हम यूज़ कर सकते हैं। इसको किसी भी प्रकार का बार बार ऑन ऑफ़ करने का ज़रूरत नहीं है। जब भी आपको पानी चाहिए, केवल यहाँ पर आपको प्लग का यूज़ करना है और इससे ऑपरेट करके आप इसका फ़ायदा आप ले सकते हैं। उसके बाद ये पाइपलाइन सीधी यहाँ पर आ गई। यहाँ पे हमने देखिए एक पॉइंट दिया हुआ है जो कि नब्बे इंच पे है, जो कि फ्लोर लेवल से साढ़े सात फीट पर है। उसके बाद इस लाइन को हमने सीधा यहाँ पे लिया हुआ है, जो कि हमारा डेली बर्तन धोने के काम आएगा। बर्तन, चम्मच, गिलास, जो कि दिन भर में कई बार धुलते हैं, इसलिए सेंटर में हमने इस नल को दिया है। और हमने इस पॉइंट को साढ़े सात फीट पे इसलिए दिया हुआ है क्योंकि आठ फीट पे हमने ये वाला पाइपलाइन उतारा है। और इसके बाद हमारे पास लगभग दो फीट का जगह बच जाएगा, जिसमें कि हमारा गीज़र, छोटा गीज़र, जो कि किचन में तीन लीटर या छः लीटर इससे बड़ा गीज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो इस एरिया में हमारा गीज़र बहुत आराम से आ जाएगा और इसका कनेक्शन पाइप आराम से फिट हो जाएगा। ये देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने फ्लोर लेवल से आप देख सकते हैं, इस फ्लोर लेवल से हमें जो नल का हाइट है 42 इंच रखना है। और उसके बाद इस फ्लोर लेवल से हमें जो ये नल का हाइट हमने दिया हुआ है, गीज़र वाले नल का साढ़े सात फीट मतलब नब्बे इंच का सेंटर पे हमने हमको रखना है। और जब हम ये सब काम करेंगे तो ये जो हमारा टॉप है किचन का सिंक टॉप, इससे हमें चार फीट आराम से मिलेगा। इसके लिए जो गीज़र का पॉइंट है चार फीट की हाइट तक आराम से रख सकते हैं हम। और इस बीच में मैंने एक मैप और बनाया है जिसको आप देख सकते हैं। ये बर्तन स्टैंड है दोस्तों, तीन फीट बाय तीन फीट का। आप बर्तन स्टैंड बहुत इजी लगा सकते हैं। और ये देखिए हुक इसका मैंने दर्शाया हुआ है इस पे, जिससे कि किसी भी प्रकार का पाइपलाइन में छेद नहीं होगा। आपका बर्तन स्टैंड यहाँ पे बहुत इजी लग जाएगा।
और ये वाटर फ़िल्टर का जो है कैंडल वाटर फ़िल्टर आरओ हो गया, यहाँ पे बॉटल रख के भर सकते हैं। ये आपका किचन सिंक हो गया, इसमें आपको तीन प्रकार के नल मिल चुके हैं, फ्रेश वाटर, रेगुलर वाटर और हॉट वाटर। आप यहाँ पर गीज़र लगा सकते हैं और ये बर्तन स्टैंड लगा देंगे तो आपको बहुत अच्छा दिखेगा। आप कभी भी पाइपलाइन को उतारें, हमेशा ऊपर से ही उतारें, इससे क्या प्रेशर बहुत बढ़िया रहता है। लेकिन बहुत सारे कंडीशन में हमें जो ये प्लेटफॉर्म है इससे नीचे से ऊपर की तरफ उठाना पड़ता है बहुत सारे कंडीशन में, वो भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन हमें हमेशा कोशिश करना चाहिए कि ऊपर से होते हुए नीचे हमारा पाइपलाइन आए। और दो नलों के बीच में छः इंच की दूरी रखना है। इस टॉप से जो हमारा किचन सिंक का टॉप है, इसके टॉप से नौ इंच की दूरी पे हमने इस नल को लिया हुआ है, जो कि फ्लोर लेवल से फोर्टी टू इंच का सेंटर रखा है, जो कि आप बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। कई बार हम नल को काफ़ी नीचे रख देते हैं, चार इंच, पाँच इंच या छः इंच पे, तो जब हम बर्तन धोते हैं उस कंडीशन में हमारा हाथ जो है जाके टकराता है नल से और चोट लगने का बहुत ही ज़्यादा असुविधा हो जाती है। एक बार मैं कंप्लीट व्यू इसका मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को इस वीडियो में, जो कि आप लोगों को समझने में बहुत ही आसानी होगी दोस्तों। और इसमें हमने किचन का जो सिंक है इसको हमने बीच में लिया हुआ है, क्योंकि इधर भी हम एल एल शेप लगा करके इस तरह से हम जो है स्टोन लगा सकते हैं दोनों साइड। ये भी हमारा दो फीट का रहेगा, यहाँ से दो फीट का रहेगा और फ्लोर लेवल से इसका जो हाइट है थर्टी थ्री इंच रहेगा। और ये देखिए कितने अच्छे से ये दिख रहा है। इस वीडियो से आप हेल्प ले सकते हैं। यदि इस प्रकार की वीडियो आप देखना चाहते हैं तो लाइक करें, शेयर करें। CG plumber, thanks for watching my video.